अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और आज Redmi ने लॉन्च किया है अपना एक नया स्मार्टफोन जिसका नाम दिया है Redmi eight A Dual। तो आपको पता होगा कि Redmi eight A पहले ही अवेलेबल था, लेकिन उसमें बस एक सेकेंडरी कैमरा ऐड करके उन्होंने लॉन्च कर दिया है। बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस जो हैं वो बिल्कुल ही सेम हैं। जी हाँ गाइज, वो सेकेंडरी कैमरा क्या है तो वो है दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा, जिसकी आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन Xiaomi marketing करने के लिए बिल्कुल उसमें दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा जोड़ दिया है, चाहे वो अच्छे से काम करे या ना करे, चाहे उसका फ़ायदा हो या ना हो। प्राइसिंग भी उतनी है, साढ़े छः हज़ार और सात हज़ार रुपये। साढ़े छः हज़ार रुपये में आपको दो जी बी रैम सोलह जी बी स्टोरेज मिल जाता है, दो जी बी रैम शायद बत्तीस जी बी स्टोरेज है, और सात हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है गाइस तीन जी बी रैम बत्तीस जी बी स्टोरेज। तो प्राइसिंग भी बिल्कुल वही है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग मिल जाता है, गोरिल्ला ग्लास फाइव मिल जाता है, ये काफ़ी अच्छी बात है। सिक्स पॉइंट टू इंचेस की एच डी प्लस स्क्रीन मिल जाती है, और जो बैक में है आपको ग्रिप वाला बैक मिलता है जो कि प्लास्टिक का बेसिकली बना हुआ है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। तो सारी चीज़ें ये सारी है। एंड्रॉयड टेन बेस्ड जो है एम आई वाई, आपको एम आई वाई इलेवन मिल जाएगा। एंड्रॉयड टेन है कि एंड्रॉयड पाई है, एंड्रॉयड टेन ही है शायद। लेकिन गाइज यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं Realme C three के बारे में, because Realme C three जब लॉन्च हुआ तो उस वक्त हमें लग रहा था कि जो Redmi eight A Dual आने वाला है या जो Redmi nine A आने वाला है, बेसिकली हमें लगा था कि Redmi nine A आने वाला है, तो हमें ऐसा लगा था कि वो भी आएगा Helio G seventy के साथ या फिर कोई तगड़ा प्रोसेसर के साथ। लेकिन इस बार वो बात बिल्कुल भी सच नहीं हुई है। और पहली बार मैं ऐसा बताना चाह रहा हूँ आपको, जी हाँ गाइज, पहली बार बजट कैटेगरी में, कम दाम वाले प्राइस के कैटेगरी में गाइज Realme ने किल कर दिया है Xiaomi को। जी हाँ, पहले भी Realme किल करता था Xiaomi को, लेकिन जैसे ही Xiaomi launch करता था कोई नया प्रोडक्ट तो वो Realme को किल कर देता था। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि Xiaomi ने लॉन्च किया नया प्रोडक्ट उसी प्राइस रेंज में और वो Realme को किल नहीं कर पाया। तो इससे आपको पता चलता है गाइस कि Realme C three क्या तगड़ी डिवाइस है। अब काफ़ी सारे लोग ये बात कहेंगे कि नहीं भाई स्नैपड्रैगन है तो वो ज़्यादा अच्छा है मीडियाटेक का Helio G seventy से। मैं आपको बता दूं गाइज, मेरा आप वीडियो देख लीजिए स्नैपड्रैगन वर्सेस मीडियाटेक वाला, जिसमें मैंने Helio G ninety T को कंपेयर किया है यहाँ पे स्नैपड्रैगन कौन से सेवन थर्टी जी से, और दोनों ही प्रोसेसर के बीच में अगर आप कंपैरिजन देखेंगे ना, कुछ वही सेम लॉजिक इसमें भी है। जो स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन है और जो Helio G seventy है, दोनों के बीच में कुछ वैसे ही चीज़ें हैं। और सबसे खास बात क्या है कि इस बार तो कोर्स स्ट्रॉन्गर है Helio G ninety T के, यानी कि A seventy five Cortex A seventy five का टू गीगाहर्ट्ज़ का कोर आपको मिलता है Helio G ninety T में, लेकिन ए सेवेंटी तक भी नहीं जाता ये जो स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन है, ये ए फिफ्टी फाइव और ए फिफ्टी थ्री का ही इस्तेमाल कर रहा है। तो इसी से आपको पता चलेगा कि जो मीडियाटेक का Helio G seventy है उसमें कितना ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर जो है इस्तेमाल किया गया है।
तो ये आपको पता चलेगा। साथ ही साथ मुझे क्या बातें अच्छी लगी तो Realme C three में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का एच डी मिलता है, इसमें सिर्फ सिक्स पॉइंट टू मिलता है। हाँ, ज़्यादा कॉम्पैक्ट फ़ोन ये होगा, लेकिन ये जो फ़ोन है काफ़ी बड़ा और इंटरटेनमेंट के लिए, मीडिया मीडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा होने वाला है। साथ ही साथ अगर बैक कैमरा की बात कर ले तो Realme C three में जो आपको तेरह मेगापिक्सल का या बारह मेगापिक्सल का बैक कैमरा मिलता है वो F one point eight aperture पे है, लेकिन जो Redmi eight में Redmi eight Dual में मिलता है शायद वो एफ टू पॉइंट ज़ीरो या F two point two aperture पे है। तो यहाँ पर लो लाइट में भी आपको यहाँ पे Realme ज़्यादा अच्छा होने वाला है। अगर बात कर ले फ्रंट कैमरा की तो यहाँ पे आपको Redmi eight A Dual में ज़्यादा अच्छा मिलता है आठ मेगापिक्सल का, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे Realme मिलता है सिर्फ और सिर्फ पाँच मेगापिक्सल का। जो चार्जिंग है गाइज अठारह वाट का चार्जर मिलता है आपको यहाँ पे Xiaomi में, Redmi में, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दस वाट का मिलता है आपको यहाँ पे Realme में। लेकिन ओवरऑल अगर आप पूरा फ़ोन देखेंगे यहाँ पे तो आपको Realme C three ज़्यादा पावरफुल लगेगा परफॉर्मेंस के मामले में गाइज, गेमिंग के मामले में बेसिकली, क्योंकि गेम काफ़ी ज़्यादा अच्छा आप खेल पाएंगे Realme C three में। लेकिन ये चीज़ आप नहीं कह सकते यहाँ पे स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन वाले Redmi eight A Dual को। तो जी हाँ, Realme सच में एक बहुत अच्छा ज़बरदस्त काम कर रहा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि अब वो टाइम आ गया है जब Realme और Redmi के बीच कुछ इतनी इतनी जो है गाइज ऊपर नीचे रह गई है। मतलब अब Realme चाहे तो आगे निकल सकता है Xiaomi से। जब वो कम दाम वाले कैटेगरी में Xiaomi को कम्पीट कर चुका, जब कम दाम वाले कैटेगरी में Xiaomi से अच्छा फ़ोन ला चुका, तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि अब Realme आगे निकल सकता है। लेकिन देखना यह है कि क्या इस तरह की लॉन्च इवेंट्स और भी होती है Realme की तरफ से, क्या इतनी ज़्यादा एग्रेसिव प्राइसिंग और भी ज़्यादा होती है Realme की तरफ से, या फिर उनका जो सफ़र है वो यहाँ से फिर से वापस ऐसे हो जाए। तो ये नहीं चाहिए भाई। Realme अच्छा काम कर रहा है, कुडोस टू you, काम करते रहो और अच्छा फ़ोन लेकर के आया। लेकिन आयरनी क्या है ना गाइस कि यही काम जब Redmi ने किया था, Redmi Redmi Note eight Pro के साथ Helio G ninety T, तो उसे काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी मिली। लेकिन यही काम जब Realme कर रहा है Helio G seventy के साथ, तो उसे काफ़ी ज़्यादा प्यार मिल रहा है। That's irony. लेकिन MediaTek का चिपसेट कोई ख़राब नहीं है guys, one of the best है। तो मैं इस बार कहूँगा गाइस कि अगर आपको बेस्ट फ़ोन कोई लेना है आठ हज़ार के अंदर में, तो वो आप Realme C three ही अब ले सकते हो। जी हाँ guys, Snapdragon four thirty nine G seventy के सामने कुछ कोप अप नहीं कर पाएगा। अगर आपको एक स्मूदर एक्सपीरियंस चाहिए तो आपको Realme C three के साथ ही जाना चाहिए। एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि Realme C three में आपको ऑप्शन मिलता है कि सात हज़ार रुपये में तो तीन जी बी रैम बत्तीस जी बी स्टोरेज मिल ही जाता है, लेकिन आठ हज़ार रुपये में आपको मिलता है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज, तो वो भी आपको ऑप्शन जो है मिल जाता है, जो कि ये भी मुझे काफ़ी अच्छा मूव लगा Realme की तरफ से। फिंगरप्रिंट सेंसर तो दोनों में नहीं मिलता है, फेस अनलॉक दोनों में मिल जाता है, नॉच भी दोनों में मिल जाता है, तो बाकी कुछ मैं नहीं कहूँगा। हालांकि यहाँ पे Redmi में कुछ एडवांटेजेस है, जैसे कि अठारह वाट का चार्जर है, पी टू आई कोटिंग है, यू एस बी टाइप सी है, ये सब मान सकते हैं कि हाँ भाई Redmi में एडवांटेजेस है। लेकिन अगर परफॉर्मेंस की सिर्फ बात कर लो और चार्जिंग वगैरह छोड़ दें, यहाँ पे Realme जीत जाता है। हाँ, अगर आपको यू एस बी टाइप सी चाहिए, माइक्रो यू एस बी नहीं चाहिए, तो आप जा सकते हैं Redmi eight A के साथ। तो गाइज आज का वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर हमारा ये वीडियो पसंद है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड कमेंट कीजिए। और आज मैं अभी अपने रूम में शूट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कुछ काम चल रहा है रूम में, जो कि समझ लीजिए कि एक थोड़ा सा सेटअप में अपग्रेड कर रहा हूँ। Thank you दोस्तों, बाय बाय, जय हिंद।